नमस्काराम पंद्रा हजार साल से ज्यादा समय पहले आदियोगी दक्षन की और मुड़े थे इस दिन के बाद धर्ती से देखने पर सूर्य दक्षन की और जाता दिखता है ये गर्मियों की संक्रांती है इसी दिन वे दक्षिन की ओर मुडे और योग विज्ञान सिखाना शुरू किया इसी लिए ये दिन अंतराष्ट्रिय योग दिवस की रूप में घोशित किया गया है ये अंतराष्ट्रिय योग दिवस पहले से कहीं ज़ादा महत्वपूर्ण है बस इस महामारी के कारण हमारी पूरी पीड़ी ने ये महसूस किया है कि कैसे हमारे जीवन में अचानक बिना किसी चेतावनी के इस महामारी ने उथल पुथल मचा दी तो ऐसे समय में इन बाहरी आकरमनों से लड़ने के लिए एक जीवन्त और लचीला शरीर एक खुश और केंदरित मन और कभी न ठकने वाली उर्जा को तैयार करना सबसे ज़रूरी है क्योंकि वैग्यानिक बता रहे हैं कि ऐसी महामारी बार बार आ सकती है अभी भी महामारी खत नहीं हुई है हम इसे महामारी के बाद का समय नहीं कह सकते महामारी का मौसम जारी है हमने भारत में और दुनिया भर में कई अलग अलग देशों में दो लहरें देखी है वाइरलोजी के क्षेतर के प्रमुख लोग कह रहे हैं कि ये हमारी कल्पना से कहीं अधिक समय तक चल सकता है तो ये बहुत महतुपून है कि हम अपने सिस्टम को ऐसा बनाए एक ऐसा शरीर बनाएं जो लचीला हो और ऐसा मन बनाएं जिसमें संतुलन और उल्लास हो ताकि हम अपने जीवन में कम से कम उथल पुथल के साथ जीवन की इस कठोरता से घुजर सकें तो योग एक जबरदस संभावना है योग कोई सरल कसरत नहीं है ये एक जटल सिस्टम है इंसानी अस्तित्व की मशीन को समझना कि हम कैसे बने हैं और इसे सबसे उची संभावना तक कैसे ले जाएं योग शब्द का अर्थ है मिलन यानि अपने अस्तित्व की ब्रह्मांडिये प्रकृति को जानने के लिए अपने अस्तित्व की सीमाओं को सचेतन होकर मिटा देना ये जानना कि इस ब्रह्मांड में हम जीवन का एक छोटा सा टुकड़ा होकर भी पूरे ब्रह्मांड का अनुभाव कर सकते हैं पर इसके कई दूसरे पहलू भी हैं जिनकी मदद से ये संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्षों को पूरा करने में भी बड़ा योगदान दे सकता है। हेल्थ केर खत्म होना चाहिए। सेहत और खुशाली हमें समझना होगा ये सिर्फ हमारे भीतर से ही आ सकती है। बात आपके शरीर की हो या मन की हो या भावनाओं की हो या उर्जा की आपकी हर चीज सबसे उंचे स्थर पर होनी चाहिए। यही सेहत है और हमें इससे कम लक्ष नहीं रखना चाहिए। योग में ये शक्ती है। योग में आपको वहां पहुँचाने के लिए जरूरी विज्ञान और तकनीक है। आत्म रूपांतरण के योपकरण, खुशाली की ये तकनीकें सभी को अपने जीवन में अपनानी चाहिए। हमने इशा में विशेश रूप से इस बहामारी की स्थिती के लिए, आज की इस बहामारी की दुनिया के लिए, हमने एक छोटा पाकेज बनाया है, जो इम्म्यूनूटी को बढ़ाएगा, और आपके दिमाग में सम्ता और शरीर में जीवन तता लाएगा। ये एक बहुत ही सरल पाकेज है, दिन में कुछ मिनट लगाईए, ये ओनलाइन निशुल को उपलब्ध है, कृपया इसका उपयोग करें, ये उन लोगों के लिए पूरी जानकारी और गहराई में उपलब्ध है, जो रुची रखते हैं, और उनके लिए एक सरल पाकेज मे इसका इस्तेमाल करना चाहिए, ये मेरी इच्छा और मेरा अशिर्वाद है, कि आप सभी लोग योग का कोई न कोई पहलू अपनाएं, और एक संपून जीवन जीएं, ये महामारी हमारी जीवन में आ चुकी है, ये एक सच्चाई है, पर हमें इससे बाहर आना होगा, यान मारे अंदर ऐसा करने के क्षमता है, मैं एक बार फिर दोहराऊंगा, कि आज इस महामारी का वाइरस सिर्फ इनसान फैला रहे हैं, और अगर लोग योग को अपनाते हैं, यानि वे अधिक जागरूख हो गये हैं, और आदतों के हिसाब से नहीं जी रहे, अगर ऐसा होता है तो महामारी को कंट्रोल करना और रोकना, इसे दूर रखना बिलकुल हमारे हाथ में हैं, आईए इसे सच्चाई बनाएं, आईए इस अंतरराष्ट्रिय योग दिवस पर ये तैय करते हैं, हम योग को अपने जीवन में लाएंगे और वाइरस को जरूर हराएंगे